हेलो दोस्तों, intelecto.in के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। जैसा कि हम लोगों ने अभी इंडियन जो जियोग्राफी से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को ख़त्म कर दिया है, अब हम नया सेशन जो लेकर के आए हैं उसमें हम प्राचीन इतिहास पढ़ेंगे। ठीक है, तो देख लेते हैं वो किन किन एग्जामों में, जैसे कि जो हम लेकर के क्वेश्चन आते हैं वो पहली बात तो वनडे एग्जाम जितने भी होते हैं, जैसे यूपी पुलिस है, UPSI है, PET है, ठीक है, तो इन सब चीज़ों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सारे क्वेश्चन होने वाले हैं। इसलिए अगर आप लोग पिछली वीडियो नहीं देखे हैं तो उनको भी देख लीजिएगा। और जो है प्राचीन इतिहास आज से शुरू हो रही है, इसमें हम सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको कराने वाले हैं, तो हमारे साथ जुड़िएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। ये रहा आपका आज का पहला क्वेश्चन। ठीक है, जिस काल का अभी तक कोई लिखित साक्ष्य नहीं, ठीक है, लिखित साक्ष्य जो है नहीं मिला है, उस काल को क्या कहते हैं? तो जिस काल का हमें आज तक लिखित साक्ष्य नहीं मिला है उसे हम कहते हैं प्रागैतिहासिक काल। ठीक है, प्रागैतिहासिक काल के बारे में जान लें कि प्रागैतिहासिक काल की जो समय अवधि है वो शुरू से अगर लेकर के बात करें तो दस हजार ईसा पूर्व तक है। ठीक है, दस हजार ईसा पूर्व तक, ओके, दस हजार ईसा पूर्व तक है। ठीक है, किसकी? प्रागैतिहासिक काल की। ठीक है, और अगर हम बात करें आद्य ऐतिहासिक काल क्या होता है, तो आद्य आद्य ऐतिहासिक काल वह काल है जिसमें जो है लिखित साक्ष्य तो मिला है, ठीक है, लिखित साक्ष्य मिला है लेकिन उसको पढ़ा नहीं जा सका है। ठीक है, जैसे इसमें प्रागैतिहासिक काल में क्या था कि कुछ मिला ही नहीं, ठीक है ना, सिर्फ जो है साक्ष्य मिले हैं। और इसके अंतर्गत हम क्या कह सकते हैं, पाषाण काल को इसके अंतर्गत रख सकते हैं। ठीक है, किसको? पाषाण काल को। ओके, पाषाण काल को हम किसके अंतर्गत रख सकते हैं? प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत। ठीक है, इसका उदाहरण क्या है? पाषाण काल। ठीक है, जब पत्थरों का प्रयोग किया जाता है यानी पाषाण काल। आद्य ऐतिहासिक काल में क्या है कि इसमें कोई भी जो चीजें मिली हैं वो लिखित चीजें तो हैं लेकिन पढ़ा नहीं जा सका है, बाकी साक्ष्य तो मिले हैं। तो इसमें हम क्या लिखते हैं, इसमें हड़प्पा की सभ्यता लिखते हैं। अगर इसकी समय अवधि की बात करें तो दस हजार, ठीक है, दस हजार ईसा पूर्व से कितना है, पचपन सौ ईसा पूर्व तक। ठीक, पचपन सौ ईसा पूर्व तक इसकी अवधि है। किसकी? आद्य ऐतिहासिक काल की। अगर इसके इसकी बात करें तो इसके अंतर्गत क्या आता है, इसके अंतर्गत आता है जैसे सिंधु घाटी सभ्यता है या हड़प्पा सभ्यता है। ठीक है, तो हड़प्पा सभ्यता इसके अंतर्गत आती है। ठीक है, सिंधु घाटी व हड़प्पा।
ठीक है, तो इस काल में क्या हुआ, आद्य ऐतिहासिक काल में इसमें बेसिकली क्या है, धातु से बने औजारों का प्रयोग शुरू हो गया था। ठीक है, आद्य ऐतिहासिक काल में किससे, धातु से बनी औजारों का प्रयोग शुरू हो गया था, धातु से बनी औजारों का प्रयोग। ठीक है, जिसमें जैसे कांस्य से बनी औजारें जो है हड़प्पा सभ्यता व सिंधु घाटी सभ्यता में इनका प्रयोग किया जाता था। ठीक है ना, कांस्य से बनी औजारों का। ओके, तो इसकी समय अवधि आपको पता चल गई ना कि दस हजार ईसा पूर्व से पचपन सौ ईसा पूर्व तक आद्य ऐतिहासिक काल की थी। इसमें जो है साक्ष्य मिले हैं और लिखित साक्ष्य भी मिले, लेकिन हम पढ़ नहीं पाए हैं। अगर हम ऐतिहासिक काल की बात करें तो इसमें क्या है, इसमें लिखित साक्ष्य मिले हैं और वो पढ़े भी जा सके हैं, जिसके अंतर्गत ऋग्वैदिक काल आता है। ठीक है ना, अगर इसकी अवधि की बात करें तो पचपन सौ ईसा से पचपन सौ ईसा पूर्व से पूर्व से कितनी है, तीन हजार ईसा पूर्व तक। ठीक है, तीन हजार ईसा पूर्व तक है किसकी, ऐतिहासिक काल की समयावधि। ठीक है, इसके अंतर्गत ऋग्वैदिक काल को रखा गया है। ठीक है, ऋग्वैदिक काल को काल से लेकर के अब इसमें क्या था, इसमें प्राचीन जो इतिहासकार थे उनको इसमें शामिल किया गया है। ठीक है, अब बात करें अगला क्वेश्चन की। ठीक है, इससे बनने वाले सारे क्वेश्चन आपको क्लियर हो गए होंगे ना। देखो, प्रागैतिहासिक काल क्या है, शुरू से लेकर के यानी कि एक लाख ईसा पूर्व से लेकर के दस हजार ईसा पूर्व तक के समय को प्रागैतिहासिक काल में रखा गया है। इसका जो एग्जाम्पल है वो है पाषाण काल। ठीक है, इसके अंतर्गत आता है जब पत्थर से बनी औजारों का प्रयोग होता था। ठीक है, अगर हम बात करें आद्य ऐतिहासिक काल की तो यह वह काल है जिसमें साक्ष्य मिले हैं और जो लिखित साक्ष्य मिले हैं उन्हें पढ़ा नहीं जा सका है। ठीक है, इसकी समय अवधि की बात करें तो दस हजार ईसा पूर्व से पचपन सौ ईसा पूर्व तक है। और इसके अंतर्गत कौन कौन सा, जैसे हड़प्पा सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता जो है आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत आती हैं। ठीक है, इस समय जो लिपि लिखी गई थी हड़प्पा सभ्यता के समय, तो उस लिपि को क्या हुआ कि हम लोग पढ़ नहीं पाए हैं आज तक। ठीक है, और अगर हम बात करें ऐतिहासिक काल की तो पचपन सौ ईसा पूर्व से तीन हजार ईसा पूर्व तक है। ऋग्वैदिक काल तथा प्राचीन काल को जो है ऐतिहासिक काल में रखा गया है, यानी कि ठीक है, तो इसमें क्या है, लिखित साक्ष्य मिले हैं और हम उनको जो है सही से पढ़ भी और समझ भी सके हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। किस काल में मानव आखेटक यानी शिकारी का जीवन जीता था? ठीक है, तो मानव शिकारी का जीवन किस काल में जीता था? पूरा पाषाण काल में। ठीक है, पूरा पाषाण काल में क्या था, मानव का कोई स्थायी निवास नहीं होता था। ठीक है, मानव क्या होता था, शिकार के तलाश में इधर उधर भटकता रहता था। और क्या है कि जब मनुष्य इधर उधर भटकता रहता था तो उसका इसीलिए स्थायी निवास भी नहीं था, समझ रहे हैं ना। तो यह काल कौन सा था, पूरा पाषाण काल। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
मानव ने आग की खोज किस काल में की थी? तो मनुष्य ने आग की खोज जो की थी वो की थी पूरा पाषाण काल में। ठीक है, पूरा पाषाण काल में मानव ने आग की खोज तो कर ली थी, लेकिन उसका उपयोग करना इसको नहीं पता था। तो उसका सही उपयोग करना इसे कब पता चला? मध्य पाषाण काल में। ठीक है, अगर बात करें, क्वेश्चन पूछे कि मानव ने आग की खोज कब की थी, तो पूरा पाषाण काल में। लेकिन आग का प्रयोग करना कब सीखा मानव? तो मध्य पाषाण काल में। ओके, तो ये चीज आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। किस पाषाणकालीन स्थल से मानव खोपड़ी का प्रथम साक्ष्य मिला है? तो जो मानव खोपड़ी का प्रथम साक्ष्य मिला है वह कहां से मिला है? हथनौर से। ठीक है, कहां पड़ता है यह? मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में पड़ता है। ठीक है, चलो नेक्स्ट देख लेते हैं। अगर बात करें किस स्थान से चित्रकारी की प्राचीनतम प्रमाण मिलते हैं चित्रकारी के, तो वो मिलते हैं कहां से? भीमबेटका। ठीक है, भीमबेटका से जो है शैल चित्रकारी, शैल चित्रकारी, शैल चित्रकारी का मतलब शैल मैंने इसलिए लिख दिया क्योंकि पत्थरों पर चित्रकारी की जाती थी। ठीक है ना, और जो भीमबेटका में शैल चित्रकारी पाई जाती हैं इन्हें यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में भी शामिल किया गया है। ठीक है ना, यूनेस्को, ठीक है, यूनेस्को के यानी विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। ठीक है, तो ये जो भीमबेटका पड़ता है यह कहाँ पड़ता है? तो यह भी कहाँ पड़ता है? मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश राज्य में। समझ गए ना। तो जो चित्रकारी थी प्राचीनतम प्रमाण कहाँ, प्रमाण कहाँ मिले हैं? तो भीमबेटका में शैल चित्रकारी थी, यानी पत्थरों पर चित्र बनाए जाते थे। यूनेस्को के सूची में इन शैल चित्रकारियों को शामिल भी कर लिया गया है। और यह किस राज्य में पड़ता है? तो यह मध्य प्रदेश राज्य में पड़ता है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कह रहा है कि किस पाषाणकालीन स्थल में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य मिला है? तो मानव का जो सर्वप्रथम साक्ष्य मिला है वह मिला है नर्मदा घाटी। ठीक है, नर्मदा घाटी में मिला है, मध्य प्रदेश में पड़ता है, मध्य प्रदेश राज्य में। ठीक है ना। अगर मानव कंकाल की बात करें यानी खोपड़ी के, तो अधिरम पक्कम जो तमिलनाडु में पड़ता है यहाँ भी मिले हैं। ठीक है, तमिलनाडु में ये पड़ता है। ठीक, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
किस काल में पशुपालन की शुरुआत हुई? तो जो पशुपालन की शुरुआत हुई है वह हुई है मध्य पाषाण काल में। किस काल में हुई है? मध्य पाषाण काल में पशुपालन की शुरुआत हुई है। और जो सबसे पहला पालने वाला पशु था, जिसे मानव ने सबसे पहले पाला था, वह पशु क्या था? कुत्ता। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो है मनुष्य ने सबसे पहले यानी सर्वप्रथम किसे अपना पालतू जानवर बनाया था, तो वह कौन था? वह था कुत्ता। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस काल सॉरी किस स्थल से सर्वप्रथम पशुपालन के प्रमाण मिले हैं? तो सर्वप्रथम जो पशुपालन के प्रमाण मिले हैं वो मिले हैं आदमगढ़ से। ठीक है, आदमगढ़ से सर्वप्रथम पशुपालन के प्रमाण मिले हैं। ठीक है, क्योंकि यहाँ जो साक्ष्य मिले हैं मनुष्यों के साथ जो है कुत्ते को भी दफनाया जाता था, इसलिए वहां से ये पता चला कि मतलब मनुष्य जो है जानवरों को पालने लगा था। किस काल में पहिए की खोज हुई है? तो पहिए की खोज हुई है नवपाषाण काल में। ठीक है, इस काल में क्या था, नवपाषाण काल में मनुष्य का जीवन स्थायी हो गया था। क्यों? क्योंकि मनुष्य जो है कृषि करने लगा था, मनुष्य ने आग की खोज भी कर ली थी और स्थायी आग आग की खोज की थी, उसकी वजह से स्थायी जीवन नहीं हो गया था। मेन था कृषि की खोज, क्योंकि मनुष्य जब कृषि की खोज कर ली तो वो एक जगह स्थिर होकर कृषि करने लगा, और जब कृषि आदमी करने लगता है तो उसमें चार से छह महीने का टाइम लगता है। हाँ, एक चीज है, लेकिन कुछ सालों के बाद जो थे वो मनुष्य जो है उस जगह को छोड़ देते थे। वहाँ की क्या थी, जब तक वहाँ की भूमि उपजाऊ होती थी वहाँ पे कृषि लगातार होती रहती थी, और जब वहाँ की भूमि की उपजाऊ क्षमता खत्म हो जाती थी तो ये लोग क्या करते थे, क्योंकि भूमि तो बहुत थी, तो ये लोग क्या करते थे कि दूसरी जगह फिर जाके कृषि करने लगते थे। ठीक है, तो ये चीज़ था। तो पहिए की खोज कब हुई? तो नवपाषाण काल में। ठीक है, और नवपाषाण काल में ही मनुष्य का जीवन स्थायी हो गया था, क्योंकि वह कृषि करने लगा था, पशुपालन करने लगा था और पहिए की खोज कर ली थी। ठीक है, अब बात करते हैं बुर्ज होम, जो कि एक पाषाणकालीन स्थल है, किस राज्य से इसका संबंध है? तो इसका संबंध है जम्मू कश्मीर से। ठीक है, जम्मू कश्मीर से संबंध संबंध है इसका। बुर्ज होम क्या था कि इसमें क्या थे, गड्ढे पाए जाते थे जिसमें गर्तावश में मनुष्य निवास करता था। ठीक है ना, और यही सर्वप्रथम क्या हुआ था कि जो कुत्ते थे उनको मनुष्यों के साथ दफनाया जाता था, यहीं से वो प्रमाण मिले हैं। ठीक है, इसमें क्या था, मनुष्य के साथ कुत्तों को भी दफनाया जाता था। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किस स्थल से कृषि का प्रथम साक्ष्य प्राप्त हुआ है? तो कृषि का जो प्रथम साक्ष्य प्राप्त हुआ है वो मिले हैं मेहरगढ़ से। मेहरगढ़ कहाँ पड़ता है? पाकिस्तान और बलूचिस्तान के नजदीक। ठीक है, पाकिस्तान के पाकिस्तान में पड़ता है, वहीं पे बलूचिस्तान है, बलूचिस्तान के समीप पड़ता है, ठीक है। यहां से क्या हुआ था, मेहरगढ़ से प्रथम कृषि के साक्ष्य जो है प्राप्त हुए थे। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज था। मानव ने जो सर्वप्रथम अनाज उगाया था वो था जौ। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिल्कुल हल्का सा क्वेश्चन लेकिन पूछा जाता है। तो वो क्या था? जौ था। ठीक, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चावल का प्रथम प्रमाण किस स्थल से मिलता है? तो चावल का जो प्रथम प्रमाण मिलता है वह मिलता है कोल्डिहवा से। ठीक है, कोल्डिहवा से चावल का प्रथम प्रमाण मिलता है। चलो नेक्स्ट देख लेते हैं। भारत के अंतर्गत कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? ठीक है, अभी तक क्या था कि पूछा था कि सर्वप्रथम प्राचीनतम यानी कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिले थे, वो था मेहरगढ़, जो कि पाकिस्तान के बलूचिस्तान क्षेत्र में पड़ता था। अब बात कर रहा भारत के अंतर्गत, ठीक है, ये चीज याद रखिएगा। अब पूछ रहा भारत के अंतर्गत, तो भारत के अंतर्गत कहाँ मिले थे? तो वो मिले थे लहुरा देव। ठीक है, लहुरा देव मिलते मिले थे। और किस राज्य में पड़ता है लहुरा देव? तो यह पड़ता है उत्तर प्रदेश में। ओके, लहुरा देव कहाँ पड़ता है? उत्तर प्रदेश में। चलो नेक्स्ट देख लेते हैं। पाषाणकालीन स्थल बेलन घाटी की अवस्थिति निम्नलिखित में से कहाँ थी? तो जो बेलन घाटी की अवस्थिति थी वो थी प्रयागराज में। ठीक है ना, ओके, प्रयागराज में। चलो, किसने भारत में पाषाणकालीन बस्तियों के अन्वेषण की शुरुआत की थी? अगर पाषाणकालीन बस्तियों के अन्वेषण की बात किया जाए तो रॉबर्ट ब्रूस ने की थी। ठीक है, रॉबर्ट ब्रूस ने की थी। कब की थी? तो इन्होंने की थी अठारह सौ तिरसठ में। ठीक है, अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में इन्होंने किया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारतीय पुरातत्व के जनक कौन थे? भारतीय पुरातत्व के जो जनक थे वो थे अलेक्जेंडर कनिंघम। ठीक है, इन्हीं के निर्दाने इन्हीं के निर्देशानुसार राखाल दास बनर्जी ने जो है खुदाई की थी। और कौन थे?
ठीक है, तो अलेक्जेंडर कनिंघम जो थे ये पुरातत्व विभाग के जो है जनक थे। यहाँ पे जो भी हड़प्पा सभ्यता की खुदाई हुई है और सिंधु घाटी सभ्यता की, ठीक है ना, और मोहनजोदाड़ो की, इन्हीं के निर्देशानुसार, इन्हीं के निर्देशानुसार किया गया है। ठीक है, चलो, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना किसने की थी? तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की जो स्थापना की थी वो थी की थी लॉर्ड कर्जन ने। कब की थी? तो 1902 ईस्वी में की थी, 1902 ईस्वी में की थी। ठीक है, अगर इसके मुख्य जो है, जो इसके मुख्य अधिकारी थे वो थे जॉन मार्शल। ठीक है ना, समझ गए ना। चलो अगला, राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय मानव संग्रहालय भोपाल में स्थित है, भोपाल में स्थित है। भोपाल कहाँ पड़ता है? तो भोपाल पड़ता है मध्य प्रदेश राज्य, राजधानी ही है ये, आपको तो पता ही होगा। ठीक है, तो ये रहे आज सारे क्वेश्चन जो आज के, जो आज हम लेकर के आए थे। ठीक है, तो इसी तरह के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम हर एक वीडियो में लाते रहेंगे। आप लोग जितने भी बच्चे वनडे एग्जाम की तैयारी या वनडे एग्जाम से रिलेटेड कोई भी एग्जाम देख रहे हैं, UPP हो, UPSI हो या PET हो, तो वो सभी लोग इस वीडियो को देख लें, क्योंकि इसमें जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वही हम करवा रहे हैं, बाकी फालतू का कोई क्वेश्चन नहीं है। ठीक है, ये चीज़ आप लोग देख, देख ही रहे होंगे और अपने तैयारी को लगातार बनाए रहिएगा। धन्यवाद।